नमस्कार दोस्तों, Sharan Classes में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम हिंदी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। काफ़ी लोगों के कमेंट आ रहे थे कि अब 100 क्वेश्चन का सेट लाया जाए, तो आप लोग के डिमांड के लिए मैंने 100 क्वेश्चन का सेट लाया है। आज इस वीडियो में हम टोटल 100 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और ये एक बुक से लाया गया क्वेश्चन है, तो ध्यान से क्वेश्चन को देखिएगा और जिस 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 चीज़ को मैं आप लोगों को समझाऊंगा ध्यान से समझिएगा और चीज़ों को याद कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि लगभग यही क्वेश्चन आप लोग को एग्जाम में हो सकता है कि रिपीट हो जाए सेम क्वेश्चन, तो इसलिए ध्यान से देखिएगा और बहुत कुछ है जानने को इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि आगे आने वाली नई वीडियोस के नोटिफिकेशन और एग्जाम से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपको मिल सके। आज का पहला सवाल है, निम्न में से सघोष व्यंजन इनमें से कौन सा? आपको बताना है कि सघोष व्यंजन इनमें से कौन सा है। तो ये है आपको घ, आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी घ। देखिए दोस्तों, समझ लीजिए कि सघोष व्यंजन क्या होता है। ध्वनि की दृष्टि से जिन व्यंजनों या फिर जिन व्यंजन वर्णों के उच्चारण में स्वर तंत्रिका झंकृत होती है उन्हें हम घोष वर्ण या फिर सघोष व्यंजन कहते हैं। ठीक है, तो जब आप देखेंगे ये घ, तो ये आपको सघोष व्यंजन है। अब देखिए, समझ लीजिए कि सघोष व्यंजन को हम पहचानेंगे कैसे। देखिए क ख, जब हम क वर्ग का नाम लेंगे तो क वर्ग के अंतर्गत केवल क और ख, क और ख को छोड़ करके बाकी जो अन्य बच गए ये आपको सघोष हो गए। इसी प्रकार च वर्ग के अंतर्गत च छ को छोड़ करके अन्य जो तीन बचेंगे वो आपको सघोष हो जाएंगे। इसी प्रकार त वर्ग और ट वर्ग के साथ भी लागू होगा, प वर्ग के साथ भी लागू होगा। ठीक है, अब इसके अलावा समझ लीजिए कि य र ल व और ह ये आपको सघोष व्यंजन हो गए। और जब हम बात करते हैं तीनों स की, यानी कि तालव्य स, मूर्धन्य स और दांत्य स, तो ये तीनों आपको क्या हो जाएंगे, अघोष। तो याद रखिएगा जो चीज़ को मैंने आपको समझा दिया है। नेक्स्ट देख लीजिए, भाषा की लघुत्तम सार्थक इकाई कौन सी होती है, यानी कि भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी होती है, तो वो आपको होती है वर्ण। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वर्ण। नेक्स्ट है, निम्न में ओ औ किस प्रकार के वर्ण हैं। आपको बताना है कि ओ और औ ये किस प्रकार के वर्ण हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो ओ और औ हैं ये आपको कंठोष्ठ कंठोष्ठ वर्ण है। अब समझ लीजिए कंठोष्ठ क्या होते हैं। आंसर ऑप्शन डी, कंठ और ओष्ठ दोनों से मिलकर के जिस वर्ण का उच्चारण होता है उसे हम कंठोष्ठ वर्ण कहते हैं। तो कंठोष्ठ वर्ण यहाँ पर है आपको ओ और औ, तो इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देख लीजिए, रामचरितमानस, यहाँ पर देख रहे हैं रामचरितमानस की रचना की कौन सी भाषा है। रामचरितमानस किस भाषा में लिखी गई है, तो ये आपको लिखी गई है अवधी भाषा में, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अवधी। रामचरितमानस अवधी भाषा में लिखी गई है। नेक्स्ट है, कौन सा शब्द कौन सा शब्द द्विज का अनेकार्थी नहीं है। तो देखिए दोस्तों, द्विज का अनेकार्थी कौन सा नहीं है, तो वो है आपको सिंह।
आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिंह। आप समझ लीजिए कि द्विज का मतलब, जैसे कि अनेकार्थी का मतलब समझिए सबसे पहले क्या होता है। देखिए, जहाँ एक शब्द के दो या दो से अधिक अर्थ निकलते हैं उन्हें हम अनेकार्थी शब्द कहते हैं। तो ठीक उसी प्रकार द्विज के यहाँ पे अनेक अर्थ निकल रहे हैं, कौन कौन से? ब्राह्मण, पक्षी, चंद्रमा और दांत। लेकिन सिंह ये नहीं निकल रहा, तो इसलिए आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इनमें से अमृत शब्द का समानार्थी कौन शब्द कौन सा है? हम आपको बताना है कि अमृत शब्द का समानार्थी, यानी कि अमृत शब्द का समानार्थी इसमें कौन सा है? तो ये है आपको पीयूष। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पीयूष। पीयूष अमृत शब्द का समानार्थी शब्द है। इसके अलावा और भी कौन कौन से समानार्थी हो जाएंगे अमृत के, तो, तो ध्यान से सुन लीजिए, सुधा, सोम, पीयूष, अमीय, जीवनोदक इत्यादि, ये सारे आपको अमृत के समानार्थी शब्द हो जाएंगे। नेक्स्ट है, केतु शब्द का समानार्थी शब्द नहीं है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा केतु का समानार्थी नहीं है, तो ये है आपको चंद्रमा, ये केतु का समानार्थी नहीं है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चंद्रमा। जबकि ध्वज और तारा, ग्रह, ये तीनों आपको केतु के समानार्थी शब्द हैं, तो इसलिए आंसर क्या हो गया ऑप्शन ए चंद्रमा नहीं है। नेक्स्ट है, कामायनी के रचनाकार कौन थे? कामायनी के रचनाकार आपको बताना है, तो ये थे जयशंकर प्रसाद, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। कामायनी के रचनाकार कौन थे? जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट है, प्रेम सागर के रचनाकार कौन है? प्रेम सागर के रचनाकार बताना है आपको कि कौन है प्रेम सागर के रचनाकार, तो ये है आपको लल्लू लाल। प्रेम सागर के रचनाकार हैं लल्लू लाल, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी लल्लू लाल। अध्यक्ष शब्द में उपसर्ग होगा। अध्यक्ष ये जो वर्ड है इसमें कौन से उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो देखिए दोस्तों, उपसर्ग समझ लीजिए, जब हम कोई वर्ड का उच्चारण करते हैं तो उसमें आगे जो वर्ड लगा रहता है ना, शब्द का जो अंश लगा रहता है जो आगे जुटता है उसे हम उपसर्ग कहते हैं। तो यहाँ पर अध्यक्ष में कौन सा वर्ड जुटा है? तो अधि जुटा है। अक्ष में जुट गया है अधि आगे में, तो बन गया है अध्यक्ष। तो अध्यक्ष में कौन सा उपसर्ग जुटा है? तो वो है आपको अधि। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न उपसर्गों में हिंदी का उपसर्ग नहीं है। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा हिंदी का उपसर्ग नहीं है, तो ये है आपको अनु। अनु हिंदी का उपसर्ग नहीं है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अनु। नेक्स्ट है, उपसर्ग रहित शब्द इनमें से कौन सा होगा? देखिए उपसर्ग अभी मैंने आपको बताया कि आगे में जुटता है, तो यहाँ पर आप ऑप्शन देखिए कि जल, जल के आगे लग गया है स, रस के आगे लग गया है स, और नीरस में भी आगे लग गया है नी, ठीक है। लेकिन कमल, यहाँ पर किसी प्रकार कोई उपसर्ग का यूज नहीं हुआ है, तो इसलिए आंसर हो जाएगा कमल। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया। नेक्स्ट है, उर्वशी महाकाव्य के रचनाकार कौन है? उर्वशी महाकाव्य के रचनाकार कौन है? तो ये है आपको रामधारी सिंह दिनकर। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उर्वशी के रचनाकार हैं रामधारी सिंह दिनकर। नेक्स्ट देख लेते हैं, ज्ञाता शब्द में प्रत्यय होगा, बताना है आपको कि ज्ञाता शब्द में प्रत्यय, देखिए समझ लीजिए प्रत्यय क्या होता है, उपसर्ग समझ के आगे जुड़ता है, जस्ट इसका उल्टा यानी कि जो वर्ड के लास्ट में जुटे उसे हम बोलते हैं प्रत्यय। तो ज्ञात, ज्ञात वर्ड में जुट गया है आ, तो बन गया है ज्ञाता, यानी कि क्या जुटा है, आ, आ जुटा है, तो आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन बी, ज्ञाता में क्या जुटा है, आ जुटा है। ठीक है, तो ये हो गया आंसर आपका। नेक्स्ट है तैराक शब्द में कौन सा प्रत्यय होगा, तैराक शब्द में कौन सा प्रत्यय होगा, तो यहाँ पर भी आक जुट गया है, तो इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं अदरक शब्द का तत्सम शब्द कौन सा होगा। देखिए दोस्तों समझ लीजिए कि तत्सम शब्द क्या होता है, फिर आपको लोग खुद समझ में आ जाएगा। तत्सम शब्द संस्कृत के वे शब्द जिनका प्रयोग ज्यों का त्यों हो जाता है उन्हें हम तत्सम शब्द कहते हैं। तो अदरक जो है ये आपको तद्भव है, और जब इसका हम संस्कृत रूप यानी कि जानेंगे तत्सम शब्द के रूप में तो वो हो जाएगा आर्द्रक, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आर्द्रक। ठीक है, नेक्स्ट है खत्री शब्द का तत्सम शब्द इनमें से कौन सा है। खत्री, खत्री ये आपको इसका तत्सम शब्द बताना है, तो इसका तत्सम शब्द हो जाएगा क्षत्रिय, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी क्षत्रिय। नेक्स्ट है गोधूम शब्द कैसा शब्द है। देखिए गोधूम शब्द आपको बताना है कि ये कैसा शब्द है, तो गोधूम शब्द तत्सम शब्द है, आंसर ऑप्शन ए तत्सम शब्द। गोधूम इसका तद्भव हो जाएगा गेहूं, गेहूं को हम नॉर्मली गेहूं बोलते हैं, बट तत्सम शब्द यानी कि संस्कृत में हम इसे गोधूम बोलते हैं, तो गोधूम ये हो जाएगा आपको तत्सम शब्द। नेक्स्ट है तलवारी शब्द का तद्भव क्या होगा। तलवारी, तलवारी ये आपको तत्सम है, इसका अगर हम तद्भव बनाएंगे तो वो बन जाएगा तलवार, तो आंसर है ऑप्शन डी तलवार। नेक्स्ट है कीर्तिलता के रचनाकार कौन है। कीर्तिलता के रचनाकार कौन है, तो वो है ज्योतिश्वर, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ज्योतिश्वर। कीर्तिलता के रचनाकार हैं ज्योतिश्वर। नेक्स्ट है उन्मूलन शब्द का विलोम इनमें से कौन सा होगा। उन्मूलन का विलोम शब्द आपको बताना है इनमें से कौन सा होगा, तो मैंने आपको बता चुका हूँ पहले भी, तो उन्मूलन का हो जाएगा रोपण, आंसर ऑप्शन सी रोपण। नेक्स्ट है आहूत शब्द का विलोम इनमें से कौन सा है। आहूत शब्द का विलोम हो जाएगा अनाहुत। ठीक है, आहूत का अपोजिट हो जाएगा अनाहुत, तो आंसर हो गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट है विद्यार्थी रस, विद्यार्थी शब्द का सही संधि विच्छेद इनमें से कौन सा हो जाएगा। विद्यार्थी का संधि विच्छेद अगर हम करते हैं तो क्या बन जाएगा, विद्या धन अर्थी, तो आंसर ऑप्शन डी विद्या धन अर्थी विद्यार्थी। नेक्स्ट है रमेश शब्द में कौन से संधि है। रमेश ये जो वर्ड है इसमें कौन सी संधि है ये आपको बताना है। तो देखिए दोस्तों ये है आपको गुण संधि, आंसर हो गया ऑप्शन सी गुण संधि। अब गुण संधि क्या होता है ये समझ लीजिए। देखिए दोस्तों क्या होता है गुण संधि।
जब संधि करते समय अ आ के साथ छोटी ई बड़ी ई हो तो ए बन जाता है, और जब अ आ के साथ छोटा उ बड़ा उ हो तो तो ओ बन जाता है, और जब अ आ के साथ री हो तो अर बन जाता है। ठीक है, तो जब ऐसा कोई संधि हो तो इसे हम क्या बोलेंगे, गुण संधि बोलेंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे रमेश, तो रमेश ये गुण संधि क्यों कहला रहा है? देखिए रमा धन ईस, रमा, रमा में लास्ट में क्या आ रहा है, आ की मात्रा, और ईस यानी कि बड़ी ई आ रही है, तो ईस लास्ट में मतलब कि आ था और इधर स्टार्टिंग में ई था, तो जब हम मैंने बताया कि जब आ और ई एक साथ हो तो क्या बन जाएगा, ए बन जाता है। तो रमा धन ईस रमेश बन गया, तो इसलिए ये आपको हो जाएगा गुण संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, नयन शब्द में कौन सा संधि है? नयन शब्द में आपको संधि बताना है, कौन सा संधि है? तो नयन में है स्वर संधि। आंसर हो गया ऑप्शन ए स्वर संधि। अब स्वर संधि क्या होता है ये समझ लीजिए। दो स्वरों के मेल से होने वाले विकार यानी कि परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं। तो देखिए ने धन अन, ने धन अन हो जाएगा नयन, तो इसलिए ये आपको क्या हो जाएगा स्वर संधि। यानी कि ने में क्या लास्ट में आ रहा है ए, तो ए की मात्रा क्या हुआ, स्वर हुई, स्वर हुआ, और धन अन, अन स्टार्टिंग में अ आ रहा है तो ये भी आपको स्वर हुआ। तो जब दो स्वर आपस में मिलते हैं तो उनसे जो परिवर्तन उत्पन्न होता है उसको हम स्वर संधि कहते हैं। तो इसलिए नयन जो हो जाएगा स्वर संधि हो जाएगा। नेक्स्ट है चिड़ी मार शब्द में कौन सा समास होगा? तो चिड़ी मार ये जो शब्द है ये आपको द्वितीय तत्पुरुष है। तत्पुरुष समास तो है ही, बट कौन सी, तो द्वितीय तत्पुरुष है। तो आंसर है ऑप्शन सी। चिड़ी मार का मतलब ही क्या होता है, चिड़ियों को मारने वाला, उसको हम बोलते हैं चिड़ी मार। तो ये आपको कर्म कारक हो जाएगा, चिड़िया को मारने वाला। ठीक है, देखिए कर्ता ने कर्म को आ गया ना, कर्म को, तो यानी कि इसलिए चिड़िया को मारने वाला चिड़ी मार ये द्वितीय तत्पुरुष समास में आ गया। अब देखिए तत्पुरुष समास क्या होता है ये जान लीजिए। कर्म कारक से अधिकरण कारक तक के चिन्हों का जिसमें लोप हो उसे हम तत्पुरुष समास कहते हैं। ठीक है, और कर्ता का इसमें मतलब कि प्रयोग नहीं होता है, कर्ता को हम लोग नहीं इसमें यूज करते हैं, और साथ ही साथ संबोधन वाला कारक का यूज नहीं होता है, वो दोनों का यूज नहीं होता है, केवल छः ही कारक का यूज होता है। तो वो हो गया आपको तत्पुरुष समास। नेक्स्ट देख लेते हैं पीताम्बर शब्द में कौन सा समास है। आपको बताना है कि पीताम्बर शब्द में कौन सा समास है। तो देखिए दोस्तों पीताम्बर में कौन सा समास है, ये है आपको बहुव्रीहि समास। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बहुव्रीहि समास, पीताम्बर शब्द, पीताम्बर ये जो वर्ड है इसमें। अब बहुव्रीहि समास क्या होता है? बहुव्रीहि समास ऐसा समास होता है जिसके समस्त पदों में से कोई भी पद प्रधान नहीं होता है और दोनों पद मिलकर के किसी तीसरे पद की ओर संकेत करते हैं, तो वैसे समास को हम क्या कहते हैं, बहुव्रीहि समास कहते हैं। तो ठीक है, तो जैसे यहाँ पर ये पीताम्बर है, यानी कि जिसने पीला वस्त्र धारण किया है उसे हम पीताम्बर कहते हैं। तो यानी कि यहाँ पर कोई भी पद क्या है, मतलब कोई भी पद यहाँ पर प्रधान नहीं है। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे कि बहुव्रीहि समास क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
चतुर्भुज शब्द में समास का कौन सा भेद है? देखिए यहाँ पर जो वर्ड देख रहे हैं चतुर्भुज, इसमें कौन सा समास है? तो ये है द्विगु समास। अब द्विगु समास क्यों है समझ लीजिए। चतुर्भुज मैंने आपको बताया है कि जब भी किसी भी वर्ड के आगे, यहाँ पर आप देख रहे हैं चतुर, तो चतुर यानी कि क्या पता चल रहा है चार, तो जिसमें संख्यावाचक विशेषण स्टार्टिंग में आ जाए तो समझ लीजिएगा वो आपको द्विगु समास होना ही है। ठीक है, तो ये आपको हो गया द्विगु समास क्योंकि इसके स्टार्टिंग में आ गया चतुर चार, तो इसलिए आपको हो गया द्विगु समास, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है गौरी शंकर में कौन सा समास है? गौरी शंकर शब्द में कौन सा समास है? तो ये है आपको द्वंद्व समास, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, गौरी शंकर में द्वंद्व समास है। अब द्वंद्व समास क्या होता है ये जान लीजिए। देखिए दोस्तों क्या होता है द्वंद्व समास, जब, जब किसी वर्ड के बीच में योजक चिन्ह का लोप हो, कौन से योजक चिन्ह, और, अथवा, या, जैसे मतलब ऐसे जब भी किसी योजक शब्द का लोप हो तो हम उसको बोलते हैं द्वंद्व समास। तो गौरी शंकर को अगर हम विग्रह करें तो बन जाएगा गौरी और शंकर, ठीक है, तो इसलिए ये आपको द्वंद्व समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, यशोदा शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? यशोदा, यहाँ पर आप देख रहे हैं यशोदा, इसका संधि विच्छेद क्या होगा? इसका संधि विच्छेद हो जाएगा यशः धन दा, तो बन जाएगा यशोदा, यशः धन दा, यशोदा। नेक्स्ट है मनोयोग में कौन सी संधि होगी? मनोयोग में कौन सी संधि होगी? तो वो आपको होगी विसर्ग संधि, विसर्ग संधि हो जाएगी, तो इसलिए आंसर होगा ऑप्शन सी। और विसर्ग संधि क्या होता है ध्यान से सुनिए। विसर्ग यानी कि देखिए ये जो चिन्ह होता है इसको बोलते हैं विसर्ग। विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आने पर विसर्ग में जो विकार या परिवर्तन उत्पन्न होता है उसे हम विसर्ग संधि कहते हैं। तो देखिए मनोयोग यानी कि देखिए समझिए मन, जब हम लिखेंगे मन और उसके साथ अगर हम जोड़ते हैं योग तो हमारा बन जाएगा मनो, मनोयोग, ठीक है। तो यहाँ पर आप जो देख रहे हैं ये विसर्ग का जो, जो यहाँ पे देख रहे हैं ये आपको परिवर्तित हो जाएगा और ये बन जाएगा मनोयोग, तो इसलिए ये आपको विसर्ग संधि हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, निर्धन शब्द में संधि विच्छेद होगा। निर्धन वर्ड जो है इसका संधि विच्छेद क्या होगा? तो निर्धन का संधि विच्छेद हो जाएगा निधन धन, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, निर्धन हो जाएगा निधन धन। नेक्स्ट, नेक्स्ट है भ्रमर गीत। भ्रमर भ्रमर गीत के रचनाकार कौन है? तो भ्रमर गीत के रचनाकार हैं सूरदास, आंसर है ऑप्शन डी सूरदास। भ्रमर गीत के रचनाकार हैं सूरदास। नेक्स्ट है खड़ी बोली के चार आचार्यों में कौन नहीं है? तो देखिए दोस्तों खड़ी बोली के चार आचार्यों में कौन शामिल नहीं है? तो वो है आपको किशोरी लाल गोस्वामी, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ये खड़ी बोली के चार आचार्यों में शामिल नहीं होते हैं। कौन है ये? किशोरी लाल गोस्वामी, आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देख लीजिए, विभत्स रस का अस्थाई भाव क्या होगा? विभत्स रस का अस्थाई भाव आपको बताना है, तो ये हो जाएगा जुगुप्सा या घृणा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। विभत्स रस का अस्थाई भाव याद रखिए दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सेम आ सकता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा जुगुप्सा या घृणा, आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। इस करुण कलित हृदय में अब विकल रागिनी बजती, इस इस वाक्य में कौन सा अलंकार है? इस वाक्य में कौन सा अलंकार है? इस करुण कलित हृदय में अब विकल रागिनी बजती, ये आपको कौन सा अलंकार है? तो ये है आपको अनुप्रास अलंकार। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अनुप्रास अलंकार। अब देखिए अनुप्रास अलंकार क्या होता है ये समझ लीजिए। जिस अलंकार में किसी वाक्य में एक ही वर्ण की आवृत्ति हो, ठीक है, एक ही वर्ण की, देखिए यहाँ पर देख रहे हैं क वर्ण, फिर यहाँ भी क वर्ण, इसका रिपीटेशन हुआ है, तो इसलिए ये आपको क्या हो जाएगा, एक ही वर्ण की जब आप जब आवृत्ति होगी यानी कि रिपीटेशन होगा तो वो आपको अनुप्रास अलंकार कहलाएगा। लेकिन देखिए दोस्तों यहाँ पर ये अनुप्रास अलंकार का भी एक एक मतलब भेद है। कौन सा है वो? छेकानुप्रास अलंकार। क्यों? देखिए छेकानुप्रास अलंकार में क्या होता है कि एक ही क्रम में किसी एक वर्ण का दो बार रिपीटेशन हो, मतलब एक ही बार रिपीटेशन हो, एक बार यहाँ का है और एक बार यहाँ का है, ज़्यादा बार नहीं है, तो वो आपको अनुप्रास अलंकार का छेकानुप्रास अलंकार हो जाएगा। समझ गए, छेकानुप्रास अलंकार है, ठीक है, आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट देख लेते हैं। भूषण बसन बिलोक के सी के प्रेम विवश मन कप पुलक तन में कौन सा रस होगा? यहाँ पे आपको रस पूछ रहा है कि कौन सा रस होगा इस वाक्य में, तो ये हो जाएगा श्रृंगार रस, ठीक है, तो ये हो जाएगा श्रृंगार रस, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है रसों की संख्या कितनी है? तो रसों की संख्या देखिए दोस्तों कितनी है, तो ये है आपको नौ। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रसों की टोटल संख्या है नौ। नेक्स्ट देख लेते हैं अलंकार के कितने भेद होते हैं। अलंकार के आपको बताना है कि अलंकार के कितने प्रकार होते हैं, तो अलंकार के तीन प्रकार होते हैं, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अलंकार के तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन से होते हैं ध्यान से सुनिए, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। फिर से रिपीट कर दे रहे हैं, सुन लीजिए, शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार, अलंकार के तीन भेद होते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं संचारी भावों की संख्या कितनी है। संचारी भावों की संख्या आपको बताना है, तो ये है आपको तैंतीस। संचारी भावों की संख्या होती है तैंतीस, तो आंसर है ऑप्शन सी थर्टी थ्री। किस उपन्यास के लेखक प्रेमचंद नहीं है? आपको बताना है कि देखिए निर्मला, गोदान, रंगभूमि और परीक्षा गुरु, इनमें से किसके लेखक प्रेमचंद नहीं है? तो देखिए दोस्तों ये है आपको परीक्षा गुरु, आंसर ऑप्शन डी। तो परीक्षा गुरु के लेखक जब प्रेमचंद नहीं है तो कौन है? तो ये है आपको श्रीनिवास दास। श्रीनिवास दास परीक्षा गुरु के लेखक हैं, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ये प्रेमचंद इसके लेखक नहीं है, इसके लेखक है श्रीनिवास दास। और प्रेमचंद किस किस के लेखक है याद रख लीजिए, एग्जाम में पूछ सकता है। तो निर्मला, रंगभूमि और गोदान का मुंशी प्रेमचंद इसके लेखक हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं लोकायतन के रचनाकार कौन है। लोकायतन के रचनाकार कौन है? तो ये है आपको सुमित्रा नंदन पंत। लोकायतन के रचनाकार हैं सुमित्रा नंदन पंत, तो आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट है निहार के रचनाकार कौन है। निहार, ये जो वर्ड देख रहे हैं निहार, इसके रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार हैं महादेवी वर्मा। आंसर है ऑप्शन ए महादेवी वर्मा। नेक्स्ट देख लेते हैं राग दरबारी, ये जो उपन्यास है राग दरबारी, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं श्रीलाल शुक्ल। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, श्रीलाल शुक्ल हैं राग दरबारी के लेखक। ये जो ये जो उपन्यास है राग दरबारी, इसके लेखक हैं श्रीलाल शुक्ल। नेक्स्ट है गंगा शब्द में किस प्रकार की संज्ञा। देखिए ये जो वर्ड देख रहे हैं गंगा, गंगा, गंगा में आपको बताना है कि ये किस प्रकार की संज्ञा है। तो ये है आपको व्यक्तिवाचक संज्ञा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब देखिए दोस्तों समझ लीजिए कि ये व्यक्तिवाचक संज्ञा क्यों है। देखिए जिससे किसी खास व्यक्ति या वस्तु का बोध हो उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। तो गंगा ये जो है ये किसी खास नदी के बारे में पता चल रहा है, ऐसा तो नहीं कि बहुत सारी गंगा है, एक ही गंगा है और इससे खास नदी का पता चल रहा है, तो इसलिए आपको व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, शिक्षक शब्द में संज्ञा के कौन सा प्रकार है। संज्ञा का आपने प्रकार पढ़ा होगा तो उसी में ये जो वर्ड है शिक्षक, ये संज्ञा कौन सा प्रकार है? तो ये है आपको जातिवाचक संज्ञा। क्यों है जातिवाचक? देखिए शिक्षक, एक शिक्षक का बात नहीं हो रहा, पूरे जाति का बोध हो रहा है, टीचर्स जाति का बोध हो रहा है, तो इसलिए आपको हो जाएगा जातिवाचक संज्ञा। तो आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, हिंदी में लिंग कितने प्रकार के होते हैं? हिंदी में लिंग कितने प्रकार के होते हैं? तो ये आपको दो ही प्रकार के होते हैं। बहुत लोग कंफ्यूज हो जाएंगे क्यों। देखिए दो ही प्रकार के होते हैं, आंसर है ऑप्शन डी, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दो ही लिंग होते हैं हिंदी में। अगर हम बात करें संस्कृत की तो उसमें तीन होते हैं, कौन कौन से? स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और उभयलिंग। ठीक है, तो ये आपको तीन हो जाएंगे संस्कृत में, और हिंदी में बात करें तो दो ही होंगे। अगला क्वेश्चन है दूध घी, ये कौन सा लिंग है? दूध और घी, ये मतलब ये जो वर्ड है दूध घी, ये कौन सा लिंग है? तो ये आपको पुल्लिंग है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पुल्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, साम्राज्ञी का पुल्लिंग क्या होगा? साम्राज्ञी, साम्राज्ञी का पुल्लिंग बताना है आपको, तो साम्राज्ञी का पुल्लिंग हो जाएगा सम्राट। ये आपको स्त्रीलिंग है साम्राज्ञी और इसका पुल्लिंग हो जाएगा सम्राट, तो आंसर है ऑप्शन सी। वस्तु शब्द का बहुवचन बताना है आपको, वस्तु शब्द का बहुवचन, तो वस्तु शब्द का बहुवचन होगा वस्तुएं। आंसर है ऑप्शन बी वस्तुएं। नेक्स्ट देख लेते हैं, स्त्रियों के द्वारा गीत गाए गए में कौन सा कारक है? तो स्त्रियों के द्वारा गीत गाए गए हैं तो यहाँ पर ये आपको कर्म कारक है, कर्ता ने कर्म को या फिर कर्म के द्वारा, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं स्त्रियों के द्वारा, इसलिए आपको कर्म कारक हो जाएगा। यहाँ पे के द्वारा विभक्ति इसलिए कर्म कारक है, तो आंसर ऑप्शन सी।
ये देखिए, परिश्रमी व्यक्ति सदैव उन्नति करते हैं, यह वाक्य कैसा है? तो यह जो है आपको एकदम बिल्कुल सरल वाक्य है। आंसर है ऑप्शन डी, सरल वाक्य। परिश्रमी व्यक्ति सदैव उन्नति करते हैं, यह आपको सरल वाक्य है। नेक्स्ट है, रचना की दृष्टि से वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? रचना की दृष्टि से वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो ये आठ प्रकार के होते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आठ प्रकार के। रचना की दृष्टि से वाक्य आठ प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कुछ शब्द व्याकरण की दृष्टि से क्या है? देखिए ये जो आपको बताना है कि कुछ, ये जो शब्द है कुछ, ये व्याकरण की दृष्टि से क्या है? सर्वनाम तो है, बट कौन सा सर्वनाम है ये आपको समझना है। देखिए कुछ से क्या पता चल रहा है, अनिश्चितता का बोध हो रहा है, यानी कि कंफर्म नहीं है कि कितना, तो इसलिए कुछ से क्या हो रहा है, अनिश्चितता का बोध हो रहा है, तो अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। आंसर है ऑप्शन सी, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट है, यह मेरी, यह घर मेरी सहेली का है। यह घर मेरी सहेली का है, इसमें यह क्या है? तो ये आपको पता है कि यह विशेषण है, बट कौन सा विशेषण है? तो ये आपको सार्वनामिक विशेषण है, क्योंकि यहाँ पे ये जो यह का यूज हो रहा है सर्वनाम के रूप में हो रहा है, इसलिए ये सर्वनामिक विशेषण हो जाएगा। ऑप्शन डी हो जाएगा आपका आंसर। नेक्स्ट है, रमेश को चाय पिलाओ, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? रमेश को चाय पिलाओ, इसमें कौन सी क्रिया है? यह है आपको सकर्मक क्रिया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रमेश को चाय पिलाओ। देखिए दोस्तों समझ लीजिए सकर्मक क्रिया क्या होती है। तो सकर्मक क्रिया में क्या होता है, जब किसी वाक्य में कर्ता, कर्म और क्रिया तीनों उपस्थित हो तो वहाँ हम सकर्मक क्रिया कहते हैं। याद रखिएगा इस चीज़ को, जहाँ कर्ता, कर्म और क्रिया तीनों उपस्थित हो उस वाक्य को हम सकर्मक क्रिया कहेंगे। याद हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं, कौशल चला गया, भूतकाल का कौन सा भाग है? देखिए कौशल चला गया, ये तो समझ में आ रहा है गया, यानी कि ये भूतकाल हो गया, बट भूतकाल में कौन सा? तो सामान्य भूतकाल। आंसर है ऑप्शन डी, सामान्य भूतकाल। नेक्स्ट है, वह रो रहा था, वह रो रहा था, ये वर्तमान काल का कौन सा भेद है? ये कंटिन्यूअस है, यानी कि पूरा नहीं हुआ अभी, तो इसलिए अपूर्ण वर्तमान हो जाएगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अपूर्ण वर्तमान, वह रो रहा है। ठीक है। नेक्स्ट है, वह अचानक आ गया में कौन, में कैसा क्रिया विशेषण है? वह अचानक आ गया, अचानक ये कैसा क्रिया विशेषण है? ये आपको रीतिवाचक विशेषण है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रीतिवाचक विशेषण। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? आपको बताना है इसमें से किसका वर्तनी यानी कि स्पेलिंग जो है वो सही है। तो ये आपको अनधिकार, अनधिकार का स्पेलिंग जो है वो आपको सही है, जबकि कवित्री गलत है, वा, वाहनी गलत है, मैथिली गलत है, अनधिकार सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, निम्न में से अशुद्ध शब्द का चयन करना, यानी कि किसमें आपको त्रुटि नजर आ रहा है, अशुद्ध कौन सा है? तो इसमें है आपको सन्यासी, सन्यासी ये गलत है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट है, भारत में औद्योगिक विकास तीव्र गति से हो रहा है। औद्योगिक किस प्रकार लिखा जाता है? तो ये आपको जिस प्रकार ऑप्शन सी में दिया है इस प्रकार लिखा जाता है। तो हम, आ, तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी। जिस प्रकार ऑप्शन सी में लिखा है औद्योगिक, ये है सही वर्तनी। ठीक है दोस्तों, ये लगभग सेम ही है, तो इसलिए इसको गलती से इसमें लग रहा प्रिंट हो गया है, तो याद रखिएगा किस प्रकार आपको लिखना है, ये आपको खुद याद रखना होगा। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। अब हम आगे देख लेते हैं, दूसरों को क्या पड़ी में दूसरा, दूसरों शब्द कैसा शब्द है। ये जो वर्ड देख रहे हैं दूसरों को क्या पड़ी, ये क्या कैसा शब्द है, किस प्रकार का शब्द है? तो ये आपको सर्वनाम है। यहाँ पर ये जो वर्ड यूज हुआ है दूसरों, ये सर्वनाम के रूप में यूज हुआ है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। जिसमें तेज न हो उसे हम क्या बोलेंगे? जिसमें तेज न हो उसे हम क्या बोलेंगे? तो उसे हम बोलते हैं निस्तेज। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, निस्तेज। जिसमें तेज न हो उसे हम निस्तेज कहते हैं। अगला हम देख लेते हैं, हाथ से लिखी पुस्तक की लिपि, यानी कि हाथ से लिखा हुआ हम पुस्तक को क्या बोलेंगे? उसको हम बोलेंगे पांडुलिपि। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों, हाथ से लिखी पुस्तक को हम बोलते हैं पांडुलिपि। अगला सवाल देख लेते हैं, जिस भूमि में कुछ पैदा न हो, यानी कि एकदम बेकार भूमि, बंजर भूमि, ठीक है, इसको हम क्या कहेंगे? बंजर भूमि, इंग्लिश बोलते हैं फ्यूटाइल। अगला है, जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हो उसे हम क्या कहेंगे? तो जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हो उसको हम बोलते हैं कानिन। आंसर है ऑप्शन डी, कानिन। जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हो उसको हम कानिन बोलेंगे। नेक्स्ट है, आग बबूला होना, इस मुहावरे का क्या अर्थ हुआ? आग बबूला होना का अर्थ बताइए। तो इसका हो जाएगा बहुत गुस्सा होना। आंसर है ऑप्शन बी, बहुत गुस्सा होना, आग बबूला होना। आम के आम गुठलियों के दाम, इस कहावत का क्या अर्थ है? आम के आम गुठलियों के दाम, इसका अर्थ होता है दोहरा लाभ, यानी कि डबल इनकम होना, दोहरा लाभ होना, दो, डबल प्रॉफिट हो गया, तो हम बोलते हैं आम के आम गुठलियों के दाम। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, पृथ्वीराज रासो के रचनाकार कौन है? पृथ्वीराज रासो के रचनाकार कौन है? तो ये है आपको चंदबरदाई। चंदबरदाई है पृथ्वीराज रासो के रचनाकार, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, एज इज वेयर इज को हिंदी में हम क्या बोलेंगे? हिंदी में बोलेंगे क्या हम इसको? एज इज वेयर इज को हिंदी में बोलते हैं हम जैसे हैं जहाँ हैं। एज इज वेयर इज का मतलब हो गया जैसे हैं जहाँ हैं। नेक्स्ट है hard and fast rules. Hard and hard and fast rules को हम क्या बोलेंगे? कठोर नियम। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा कठोर नियम बोलते हैं, तो इसलिए याद रखिएगा इसको, हार्ड एंड फास्ट रूल।
नेक्स्ट है मेडन नेम। मेडन नेम का मतलब बताना आपको, मेडन नेम का मतलब क्या होता है? तो मेडन नेम का मतलब होता है पूर्व नाम। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पूर्व नाम। मेडन नेम यानी कि पूर्व नाम। नेक्स्ट है leave on average pay. Leave on average pay का मतलब क्या हो जाएगा? तो इसका मतलब हो जाएगा औसतन वेतन छुट्टी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी औसतन वेतन छुट्टी। लीव ऑन एवरेज पे यानी कि औसतन वेतन छुट्टी। अगला है ईद का चांद होना। इस मुहावरे का क्या अर्थ होगा? ईद का चांद होना का अर्थ होता है कम दिखाई देना। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ईद का चांद होना। सरस्वती सम्मान प्राप्त नहीं है, इसमें से किसे सरस्वती सम्मान प्राप्त नहीं है? तो वो है आपको अज्ञेय, जिन्होंने लिखा है कितनी नावों में कितनी बार। तो ये अज्ञेय जो है इन्हें सरस्वती सम्मान से सम्मानित नहीं किया गया है। नेक्स्ट है ज्ञानपीठ पुरस्कार करता नहीं है, इनमें से किसे ज्ञानपीठ पुरस्कार नहीं मिला है? तो उसमें आ जाएंगे मीरा। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मीरा, इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार करता नहीं है। नेक्स्ट है साहित्य अकादमी हिंदी सम्मान लेखक कौन है? साहित्य अकादमी के हिंदी सम्मान लेखक कौन है? तो ये है आपको केदारनाथ सिंह। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, साहित्य अकादमी हिंदी सम्मान लेखक है केदारनाथ सिंह। नेक्स्ट है चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राओं की संख्या कितनी होती है? तो चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राओं की संख्या 16 होती है, इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। याद रखिएगा चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राओं की संख्या 16 होती है। हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? तो वो था आपका उदंत मार्तंड। आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उदंत मार्तंड, हिंदी का पहला समाचार पत्र, याद रखिएगा। नेक्स्ट है प्रयाग में प्रकाशित होने वाला पत्र, जो प्रयाग में प्रकाशित होता था पत्र उस, उसका क्या नाम था? तो उसका नाम था हिंदी प्रदीप। आंसर है ऑप्शन सी, इसका प्रकाशन प्रयाग में होता था। हिंदी में कुल मिलाकर कितने सर्वनाम है? आपको बताना है टोटल कितने सर्वनाम है हिंदी में, तो ये है आपको ग्यारह। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इलेवन। नेक्स्ट है हिंदी को राजभाषा की मान्यता कब दी गई? हिंदी को राजभाषा की मान्यता कब दी गई? तो ये आपको दी गई चौदह सितंबर 1949 को। हिंदी को राजभाषा की मान्यता दी गई चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। देवनागरी लिपि की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? देवनागरी लिपि की उत्पत्ति हुई है ब्राह्मी लिपि से, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ब्राह्मी लिपि। नेक्स्ट है हिंदी की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? देवनागरी लिपि की तो आपको उत्पत्ति पता चल गया, अब बताना है हिंदी की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो हिंदी की उत्पत्ति हुई है शौरसेनी से। आंसर है ऑप्शन बी शौरसेनी। बिहारी हिंदी की बोली नहीं है, इनमें से कौन सी बिहारी हिंदी की बोली नहीं है? तो वो है आपको अवधी। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अवधी, बिहारी हिंदी की बोली अवधी नहीं है। नेक्स्ट है ब्रज भाषा व्याकरण के लेखक कौन है? ब्रज भाषा व्याकरण के लेखक इनमें से कौन है? तो वो है आपको मिर्जा खां। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मिर्जा खां, ये ब्रज भाषा व्याकरण के लेखक है।
नेक्स्ट देख लेते हैं, शकुंतला नाटक के रचनाकार कौन है? शकुंतला, शकुंतला ये जो नाटक है इसके रचनाकार कौन है? तो वो है आपको लक्ष्मण सिंह। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लक्ष्मण सिंह, ये आपको शकुंतला नाटक के रचनाकार है। नेक्स्ट है आषाढ़, आषाढ़ का एक दिन किस विद्या की रचना है? आषाढ़ का एक दिन ये किसकी रचना है? तो ये है आपको, ये आपको देखिए ये रचना है, नाटक है ये एक तरह का। आषाढ़ का एक दिन यह एक तरह का नाटक है, तो इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देख लेते हैं, वर्ण रत्नाकर के लेखक कौन है? कौन है वर्ण रत्नाकर के लेखक कौन है? तो ये है आपको ज्योतिश्वर ठाकुर। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ज्योतिश्वर ठाकुर। वर्ण रत्नाकर के लेखक है ज्योतिश्वर ठाकुर। नेक्स्ट है, भारत भारती के रचनाकार इनमें से कौन है? भारत भारती के रचनाकार हैं मैथिली शरण गुप्त। आंसर हो जाएगा option A Maithili Sharan Gupt. Next है, निम्न वाक्यों में अशुद्ध वाक्य इनमें से कौन सा है? आपको बताना है कि इनमें से कौन सा अशुद्ध वाक्य है, सेंटेंस गलत है। तो देखिए पढ़ लेते हैं, उसने चाकू से सेब काटे, अगला है नौकर को बुलाओ, फिर है गंगा हिमालय द्वारा निकलती है, और फिर है लास्ट सुरेश ने कई सेब खाए। अब देखिए दोस्तों, जब आप पढ़ेंगे तो आप लोग को लग जाएगा कि गंगा हिमालय से निकलती है, ना कि द्वारा निकलती है। तो ये आपको सी में त्रुटि है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देख लेते हैं, निम्न शब्दों में देशज शब्द इनमें से कौन सा है? तो देशज शब्द है फटाफट, ये आपको देशज शब्द है, फटाफट ये शब्द है, ये आपको देशज शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सा शब्द देशज नहीं है? अभी हमने जान लिया कि फटाफट देशज शब्द है। अब देख लीजिए कि इनमें से देशज शब्द कौन सा नहीं है, तो वो है आपको कंचन। कंचन देशज शब्द नहीं है। और कौन कौन सा है? तो कं, कंजर, करवट, कचोट, ये आपको देशज शब्द है, लेकिन कंचन ये जो शब्द है ये देशज शब्द नहीं है। नेक्स्ट है, रेलगाड़ी कौन सा शब्द है? रेलगाड़ी ये मैंने परसों के वीडियो में बताया था आप लोगों को कि रेलगाड़ी संकर शब्द है, रेल और गाड़ी से मिलकर के बना हुआ शब्द है। तो यह आंसर हो जाए आपका ऑप्शन डी संकर शब्द रेलगाड़ी। नेक्स्ट देख लेते हैं, दशानन कैसा शब्द है? दशानन कैसा शब्द है? तो ये है आपको योगरूढ़ शब्द, दशानन योगरूढ़ शब्द है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी योगरूढ़ शब्द। नेक्स्ट है, लिफाफा शब्द किस भाषा का शब्द है? लिफाफा ये किस भाषा का शब्द है? ये आपको अरबी शब्द है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अरबी शब्द, लिफाफा अरबी शब्द है। नेक्स्ट है, पत्र की भाषा कैसी होनी चाहिए? यानी कि लेटर जो लिखा जाता है वो कैसी होनी चाहिए, उसका लैंग्वेज कैसा होना चाहिए? तो स्पष्ट भाषा होना चाहिए, यानी कि पता चलना चाहिए कि आप लेटर में लिख क्या रहे हैं, तो स्पष्ट भाषा होनी चाहिए। नेक्स्ट देख लेते हैं, कार्यालयी पत्र में आवश्यक होती है क्या? देखिए कार्यालय का जो पत्र लिखा जाता है, ऑफिस वाला लेटर जो लिखा जाता है, उसमें क्या चीज़ इंपॉर्टेंट होता है? तो पत्रांक संख्या और दिनांक दोनों ही इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए आंसर हो जाए ऑप्शन सी ए और बी दोनों। कार्यालयी पत्र में पत्रांक संख्या और दिनांक दोनों ही आवश्यक होती है।
आवश्यक होते हैं, ठीक है। प्रयोग की दृष्टि से शब्द के प्रकार हैं, आपको बताना है प्रयोग की दृष्टि से शब्द के प्रकार इनमें से कौन सा है, तो वो है आपको तकनीकी। प्रयोग की दृष्टि से शब्द का प्रकार हो जाएगा तकनीकी, आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो दोस्तों हम लोगों ने आज के 100 क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिया है, आज के पूरे सेट को डिस्कस कर लिया है। अब आपके लिए जो सवाल रहेगा आज का वो है महात्मा में कौन सा समास, आपको बताना है। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देना है कि महात्मा शब्द में कौन सा समास है, तत्पुरुष समास है, कर्मधारय समास है, बहुव्रीहि समास है या फिर अव्ययी भाव समास है। जिनको भी पता है वो आंसर अपना कमेंट सेक्शन में दे। तो दोस्तों हम लोगों ने आज के सेट में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे सभी को कंप्लीट कर लिया है। यदि आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आज और साथ ही साथ आप अपने मार्क्स को भी बताएं कि आपको इसमें से कितने सवाल आ रहे थे और कितने नहीं आ रहे थे, ठीक है दोस्तों। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें और वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तब तक के लिए bye and thank you for watching this video.
Yeah.